आज मैं जो आपके लिए वीडियो लेकर आई हूँ ना, सबके बहुत काम आने वाली है, क्योंकि आजकल ऐसा होता है ना, हर कोई कहीं ना कहीं जाना ज़रूर पसंद करता है, घूमना ज़रूर पसंद करता है। तो ये घूमने के हिसाब से ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है। तो चलिए देर नहीं करते और वीडियो शुरू करते हैं। तो ये मैंने साबर कैप लिया। साबर कैप तो हम सबके घर में होते हैं, या कहीं हम घूमने जाते हैं तो होटल में होते हैं और हम उनको यूज़ नहीं करते। तो बहुत से लोग क्या करते हैं, जैसे मैं तो हमेशा ये करती हूँ कि अगर यूज़ नहीं करती ना तो रख के ले आती हूँ। तो इसी तरीके से मेरे पास बहुत सारे साबर कैप इकट्ठे हो जाते हैं या मार्केट से भी हम ख़रीद लेते हैं। तो जब आप आउटिंग पे जा रहे हो तो साबर कैप में इस तरीके से अपनी स्लीपर रखकर ले जा सकते हैं, तो अच्छे से पैक भी हो जाती है और कहीं भी आप कपड़ों के बीच में आप इनको रख सकते हैं, क्योंकि गंदगी तो होने वाली नहीं है क्योंकि हमने इसको पैक कर दिया है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, या आपके पास साबर कैप ना हो तो आप पॉलीथिन में भी आप इनको पैक कर सकते हैं। तो चलिए दूसरी टिप की तरफ चलते हैं। तो इस तरीके के जो राउंड कॉलर होती है ना शर्ट में या कुर्ते में, तो जब हम इनको रखते हैं ना तो ये दब जाते हैं और इनकी जो कॉलर है ना ख़राब हो जाती है। जब हम वहाँ जाके पहनना चाहते हैं तो इनकी कॉलर ना दबी होती है। तो उसके लिए हमें करना क्या है कि ये मैंने बेल्ट लिया है, बेल्ट को इस तरीके से रोल कर दें। रोल करने के बाद आप कॉलर में फंसा दें। तो फंसाने से ये होगा कि आपकी बेल्ट भी एक जगह रख लेंगे आप, जिससे जगह की भी बचत होगी और जो कॉलर है वो भी ख़राब नहीं होगी। तो दो काम आपके एक साथ हो रहे हैं, कॉलर भी ख़राब नहीं होगी और आपकी बेल्ट भी रख देंगे, रख सकते हैं, मतलब उसके लिए स्पेशल जगह की भी ज़रूरत नहीं है। जब हमारे बैग में इस तरीके के ऑयल ले जाते हैं ना, जो हेयर ऑयल है या लिक्विड ही कोई भी चीज़ है वो हम लेके जाते हैं तो वो लिक्विड मतलब लीक हो जाती है कभी-कभी। तो उसके लिए आप इस तरीके से पॉलीथिन लगा दें और इसको बंद कर दें, तो ये बिल्कुल टाइटली बंद हो जाएगी और आप इसको कहीं भी रखना चाहें, पर्स में या आप अपने सूटकेस में रखना चाहें, आराम से रख सकते हैं। ये बिल्कुल भी लीक नहीं होगी। अगर ऐसी चीज़ें ना लीक हो जाती हैं तो हमारे सारे कपड़े ना ख़राब हो जाते हैं। तो इसको आप पर्स में भी डाल सकते हैं, टेढ़ा मेढ़ा भी डाल सकते हैं, जैसे मर्ज़ी आप डाल सकते हैं। जब हम कहीं घूमने जाते हैं तो इस तरीके का सामान ना अक्सर ख़राब हो जाता है, तो उसको बचाने के लिए हमें क्या करना है कि ये मैंने थर्माकोल की सीट या कोई इस तरीके की सीट ले ले और इसको सर्कल में कट करके और आप लगा दें, जिससे कि ये अगर गिर भी जाए या टेढ़ा मेढ़ा भी हो जाए तो आपका कॉम्पैक्ट बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। इसको पर्स में कहीं भी आप डाल सकते हैं। चार्जर भी देखा होगा या ईयरफोन भी आपने देखा होगा कि ये फंस जाते हैं। जब हम ऐसे डाल देते हैं तो ये पूरे में फैल भी जाते हैं और फंस भी जाते हैं। तो इसका तरीका मैं बताती हूँ कि किस तरीके से हमें अच्छे से रखना है। तो पहले तो आप फिंगर में इस तरीके से रोल कर लें। तो चार्जर की जो पिन है ना वो भी आप इस तरीके से रोल कर लें और ये ईयरफोन है ये भी आप इस तरीके से रोल कर लें। तो रोल करने के बाद हम इसमें या आप कोई भी क्लिप फंसा दें या फिर जो पिन आती है ना, जो सेफ्टी पिन आती है वो हम इसमें फंसाएंगे।
सेफ्टी पिन फंसाने से आपकी वायर बिल्कुल नहीं फैलेगी और जहाँ भी आप रखना चाहें आप आसानी से रख सकते हैं और ये उलझेगी भी नहीं। तो इसी तरीके से आप चार्जर को भी रोल कर लें। चार्जर की जो पिन होते हैं ना वो आप रोल कर लें और उसका जो चार्जर होता है ना तो वो आप हटा दें। तो जो वायर है उसको हम रोल कर लेंगे और इसमें भी हम पिन लगा देंगे। तो बस इजी है ना बहुत, मतलब आसानी से जब आपको निकालना चाहें आप आराम से निकाल सकते हैं। जो पर्स में या कहीं भी डालना चाहें आप रख सकते हैं और आप आसानी से निकाल भी सकते हैं और ये बिल्कुल फैलेगी भी नहीं। ये मैंने स्ट्रॉ ली है और इसको दो पार्ट में कट कर लिया। तो एक पार्ट को हम एक साइड में ना हम इसको गर्म करके और इसको चिपका देंगे। तो इसकी मैं ट्रिक बताऊंगी। तो ये दोनों स्ट्रॉ को हम एक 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 साइड चिपका देंगे। तो एक में मैं क्या भरूंगी, शैम्पू भरूंगी। जब हम ट्रैवल के लिए जा रहे होते हैं ना तो इतने बड़े बड़े डब्बे हमें रखना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि हमारा सामान ना बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो आप इस तरीके से स्ट्रॉ में ना शैम्पू भर के रख सकते हैं और बस एक स्ट्रॉ खोला और यूज़ किया और उसको फेंका। तो शैम्पू भी भर सकते हैं और इसको मतलब भरने के बाद वो दूसरी साइड से आप चिपका दें तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगी और आप जहाँ मर्जी रखना चाहें आप रख सकते हैं। दूसरी साइड से भी मैंने गरम करके चिपका दिया है और बस आप इसको कहीं भी रख सकते हैं। इस तरीके की बहुत सारी स्ट्रॉ को आप बना सकते हैं शैम्पू के साथ और आप इसको कहीं भी रख सकते हैं। और जब आपको यूज़ करना है तो बस कट करके आप इस तरीके से निकाल लें। है ना कितना इजी तरीका। इससे आपका ट्रैवल में सामान भी भारी नहीं होगा क्योंकि सामान बहुत कम हो जाएगा। अगर आप छोटे छोटे टिप्स का यूज़ करते हैं ना तो आपका सामान बहुत कम हो जाता है और आपका जो भी ज़रूरत का सामान है वो सारा आप ले भी जाएंगे, लेकिन आपका बैग बहुत हल्का हो जाएगा। और इसी तरीके से आप हेयर ऑयल भी भर सकते हैं। अगर आप हेयर ऑयल यूज़ करते हैं तो आप इस तरीके से ले जा सकते हैं और बड़े बड़े बॉटल भी आपको ले जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आप छोटे छोटे स्ट्रॉ आप बना सकते हैं। तो इस तरीके की बटन तो हम सबके घर में होती हैं क्योंकि बहुत सारी जो शर्ट की बटन है टूटते रहती हैं या किसी चीज़ की बटन है तो हम कलेक्ट करके रख लेते हैं। तो तो जब हम पैकिंग कर रहे होते हैं ना तो आप इस तरीके से छोटे छोटे इयररिंग आप इसमें फंसा सकते हैं बटनों में और आप रख सकते हैं कि जब आप ढूंढना चाहें तो आपको आसानी से मिल जाएं। जब आप पर्स में भी कहीं डालेंगे तो आपको आसानी से मिल जाएंगे, नहीं तो पता चल होता है क्या है कि हमें एक मिल जाता है और दूसरा नहीं मिलता, तो हमें पूरा सामान खाली करो फिर भी ढूंढते रहो ढूंढते रहो, बहुत टाइम लग जाता है। तो आप इस तरीके से एक साथ रख सकते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से आ गया ना। तो दूसरी जो बटन है वो भी हम इसमें उसमें भी हम इस तरीके से फंसा देंगे। तो आप इनको किसी पाउच में भी डाल सकते हैं, पर्स में ऐसे भी डाल सकते हैं, आसानी से मिल जाएगी।
ये मैंने एक स्ट्रॉ ली है। अगर आपके पास चैन है तो आप इसमें चैन में फंसा सकते हैं स्ट्रॉ को और आसानी से अपने पर्स में डाल सकते हैं। तो ये मुड़ेगी भी नहीं, नहीं तो ये चैन होती है ना बहुत डेलिकेट होती हैं और जब भी हम कहीं इनको रखते हैं तो ये मुड़ जाती हैं और ये जल्दी से टूट भी जाती हैं। तो आप चेन को हम इसमें डाल देंगे स्ट्रॉ में और इसको बंद कर देंगे, लॉक कर देंगे। तो आप इस तरीके से चैन को स्ट्रॉ में डाल दें, फंसा दें और जितनी लंबी है उस हिसाब से आप स्ट्रॉ ले लें। तो मैंने हमारी चैन के हिसाब से स्ट्रॉ लिया और इसको कट कर लिया था। तो फंसाने के बाद बस हमारी जो चैन है इसको भी हम आराम से कहीं भी रख सकते हैं और ये टूटने का भी डर नहीं रहेगा और बड़े आराम से हम ट्रैवल के लिए जा सकते हैं और रख सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ना आप पर्स में रख सकते हैं बड़े आसानी से। जो छोटे छोटे पॉकेट होते हैं उसमें आप रख लें या जहाँ भी आपके पर्स में जगह है आप वहाँ रख लें। तो ये देखिए मैंने सारी स्ट्रॉ को यहाँ रख दिया है और जो इयरिंग बना बटन में लगाए थे वो भी यहाँ रख दिया है। छोटे छोटे सामान एक जगह रख दिया है और जो बड़ा बड़ा सामान था वो मैं एक जगह रख दूँगी। तो कॉम्पैक्ट है, कॉम्पैक्ट को मैं ऐसे ही डाल दूँगी। और जो हमने बायर के लिए जो ईयरफोन थे और जो चार्जर है वो भी हम ऐसे ही रख देंगे और ऑयल का जो डब्बा था वो भी हम ऐसे ही रख देंगे। तो कितने आसानी से हमारा सामान आ गया और जब आप इसको निकालोगे तो बड़े आसानी से निकलने में भी बहुत आसानी हो जाएगी। तो बस हमारा बैग बिल्कुल तैयार है।